जी नमस्काल दोस्तों आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है मेरे चैनल लेज़े एक्वेरियम में तो पहले मैं एक्वेरियम की लाइट जो है वो अन कर देता हूं फोन से आप लोगों के सामने तो जिन लोगों जादू लग रहा है वो जाता परिशान नहीं कोई बहुत महेंगा जुगार नहीं कुछ नहीं है 200-300-400 रुपए तक की इंवेस्मेंट है और सिरफ लाइट ही नहीं फैन एयरपम फिल्टर वगएर किसी भी चीज़ को आप आटमाटिक में कनवर्ट कर सकते ह सब्सक्राइब करें तो आच अब करने वाला हो मेरे इस बिजिट्ल थर्ममेटर के बारहे में हाला कि कॉमेंट में भी मैंने कापी discussion जो इसके उपर कर चुको हूँ अपने वीवर्स के साथ बट मैं आप लोग को काफी important चीज बताने वाला हूं काफी खतरना चीज भी थाबित हो सकती है specifically winters के अंदर ठीक है ना हो considering the fact अगर आपके पास hard fishes है तो इतना कुछ खास फरक नहीं पड़ेगा बट अगर आपके पास बहुत ही जादा delicate fishes जो temperature को लेके बहुत delicate रहती है for example discuss वोगरा उनको बहुत जादा इससे impact हो सकते हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले हम bunny card को thank you कहना चाहेंगे to you know make this video happen अगर आप लोग एक planted aquarium setup करने का plan कर रहे हैं और आपको सस्ते budget के अंदर चाहिए या फिर अगर high quality की प्लांट्स ही है वो तो हैं वो तो आपको हर जगे मिल जाते हैं अपार्ट फॉम दाट इनकी कुछ deals चलती रहती हैं जिसमें आपको कुछ discounts मिलते हैं आपको और जादा डिसकाउंट अगर चाहिए तो आप मेरा लिंक जो है description में आप उसको follow कर सकते हैं वहां से आपको additional discounts जो है वो plants के उपर मिल जाता है बाकी इनके website पर आपको plants और fishes के लावा और भी चीज़ेंगी तो आप एक बार website visit जो है वो जरूर करना और क्योंकि आप मेरे विवर हैं तो आपको additional discount जरूर मिलेगा जब आप order करेंगे तो यहां पर मैं आप लोगो कुछ live दिखाने वाला हूं जो कि मैंने observe करा बट उस चीज़ को दुबारा आप लोगो दिखाने के लिए मुझे बहुत टाइम लगा observe तो मैंने consider इस चीज़ को इसलिए करा मेरे को लगा शैद डिजिटल थर्मोमेटर है तो सही रहता होगा बढ़िया रहता होगा सब कुछ सही रहता होगा ताइम आपको एक डिगरी का उपर नीचे का disadvantage भी होती है तो आज इसकी disadvantage के बारे में आपको बताने वाला हूँ उस disadvantage को दिखाने के लिए मिरे को काफी दिनों का इंतजार करना पड़ा और मैं आप लोगों को बकाइदा वो disadvantage लाइव दिखाने वाला हूँ ठीक है अभी इस टाइम पर मेरा थर्मोमेंटर 31.6 डिग्री कि यह ज्यादा दिखा रहा है यह आपको बताता हूं और ताएमवी मैंटेनिनस होम क्यों रिक्वायर दैस्को साफ क्यों करके रखना जिए क्यों यह टेंपरेचार जहां दिखाता है कैसे दिखाते मैं आपको अभी दिखाना नहीं तो 31.6 ठीक है टेम्परेचर आप लोगों ने नोट कर लिया यह मैं थर्वा मीटर अब जो है आप लोग के सामने यहां से निकालने वाला हूँ इसको प्रॉपर मैंने मतलब गंदा होने दिया है ठीक है जिससे कि आप लोगों में लाइव दिखा तक हूँ कि वह यह अब यह देखी यह 31.3 पर आ गया है ठीक है जी अब यह कभी 161 को दिखा रहा है कभी 29 दिखा रहा है अब इस थर्मामेटर का जो यह पोशन होता है अब मैं इसको साफ कर लेता हूँ ठीक है अच्छे से साफ कर लेते हैं दो तीन बार पहुंच लेते हैं कि जस्ट बिकाउस अब इस यह सई टेंपरेचर जो है नहीं दिखा पाता है हम लोगों को और अगर हम अगर इसके इंदर जमने दे देते हैं तो यह ठीक से काम नहीं करता है ठीक है जी अब अब यह बहूर का टेंपरेचर अब मैं इसको वह पेस डालता हूं फिर हम टेंपरेचर देखते हैं कि अगर कि चिलो यह सेट हो गया है मारा जहां पर हमेशा रहता है जहांसे मेरा टौप फिल्टर का पानी निकल गया जाता है हाँ थो दूस्तों कि अब ट्रव्ट फट्री वन पॉइंट सिक्स से अब यह भाई सहब हमें जो टेमपरेचर दिका रहे हैं अब यह हमें जो कि बहुत ही रॉंग रीडिंग है आपसलूटली रॉंग रीडिंग है और मुझे यह भी लग रहा था एक परसेंट को कि हो सकता कि शायद वो मेरा पर्टिकलर जो है थर्मोमेटर खराब हो कुछ हो अब बाहर का टेंपरेचर भी एक बड़ी जो है चेक कर लेता हूं कि हम तरी 6.1 के ओपर आगे उस टाइंप पर एक थर्टी वाइंट इन इन नोटेश करी थी उसमें टेंपरेचर जो है जादा दिखा रहा था वहां पर 32 32.5 ऐसे आ रहा था जबकि मैंने अपने थर्मामेटर का अंदर जो इंटरनल टेंपरेचर है उसी को मैंने सब्सक्राइब तो गरम पानी के अंदर रहना पसंद करती है अगर आपके पास एंजल ज्यादा ट्रॉपिकल फिशेश है प्लस प्लांट्स होगे रहे हैं तो आपको एक सब्सक्राइब तो इसी चीज को मैंने आप लोग को बताना था कि यह अच्छा है आपको पॉइंट सब्सक्राइब तो पॉइंट के फ्लक्टुएशन जो है वो रियल टाइम पर दिखा सकता भी 35.9 के उपर जो आ चुका है बट प्रॉब्लम एस कि अगर आप इसको टाइम ली क्लीन नहीं करेंगे अब आपको दिन पकड़ के रखना पड़ेगा जैसे आप टाइम टू तो यह आपको इस तरीके से गलत रीडिंग जो है वो प्रोवाइड करेगा वागी प्लांट्स के लिए रखिएगा डू विजिट दबनी काट और वहां पर अगर आप मेरा लिंक यूज करके जाएंगे तो आपको एडेशनल दिए 10% का डिसकांट पहां पे मिलता है पीछ फूड के वीडियो बनाई थी उसे भी देख लो फिश फूड का चल रहा हो काफी सारे फिश फूड है सरी की एक है दो बहुत सारे अलग अलग वरैटी के फिश फूड के वे उसके अलावा मैंने आपको 500 रुपे का डिसकांट बताया था एज ऑगस के नाम से हकानी वालों का डिसकांट जो है वह काफी बड़ी चीज होती है अपार्ट फॉम दाट मेरे को इंस्टाग्राम ट्विटर पे आप फेस्बुक पर फॉलो कर सकते हैं सारे लिंक्स आपको डिस्रिप्शन में मिल जाएंगे और मेरा एक खुद का पर्सनल गिवए भी जो है दस जार रु लोग विए इस अँ ठर्ट प्र और भाप जार्ट एक चrän झाल्राइंट वालों छ फॉलो था जार मेरे कैम मिल जाह इंग है